दुनिया भर में भारत सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश बनने जा रहा है। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट कहती है कि जनसंख्या के मामले में अगले साल तक चीन को पिछाड़कर भारत पहले स्थान पर पहुंच जाएगा। जनसंख्या में बढ़ोतरी होने के फायदे भी हैं और नुकसान भी। ज़्यादा कमाने वाले लोग, ज़्यादा बड़ा कंज्यूमर वर्ग होने के फायदे होते हैं, वहीं ज़्यादा जनसंख्या के लिए ज़रूरी संसाधन जुटाने के लिए ज़्यादा खर्च करना पड़ता है, जो जनसंख्या बढ़ने का नुकसान है। भारत में फिलहाल युवाओं की जनसंख्या अधिक है, लेकिन जैसे जैसे युवा आबादी घटेगी और वृद्ध आबादी में इजाफा होगा तो भारत जैसी अर्थव्यवस्थाओं के लिए चुनौतियां बड़ी होती जाएंगी। सर, भारत में आबादी में बढ़ोतरी का परिदृश्य कैसा लग रहा है आपको?
अगर आप आबादी को की वृद्धि की दृष्टि से देखें शुभम, ये आंकड़े काफ़ी महत्वपूर्ण हैं और हमारे लिए इन्हें समझना ज़रूरी है भारत की अर्थव्यवस्था की दृष्टि से भी और लोगों के रोजगार और नौकरियों की दृष्टि से भी। दुनिया की आबादी आठ अरब के आसपास हो गई है, लेकिन भारत में आबादी की वृद्धि दर गिरकर 1.2 1.3 परसेंट के आसपास आ गई है। भारत यानी भारत में आमतौर पर आबादी बढ़ने की रफ्तार कम हो रही है, जो सबसे बड़ा बड़ी चुनौती थी पिछले एक दशक पहले तक कि भारत की आबादी की रफ्तार तेज़ी से बढ़ रही थी। उन्नीस सौ इकहत्तर से इक्यासी के बीच करीब ढाई फीसदी की रफ्तार से बढ़ रही थी और अब हमारे पास जो ताज़े आंकड़े हैं वो एक दशमलव तीन फीसदी के आसपास हैं। और अब हम आबादी बढ़ने के मामले में दक्षिण एशिया के देशों के बराबर आ गए हैं, आबादी बढ़ने की रफ्तार के मामले में 1.2 परसेंट के आसपास। अब हमसे जो ज़्यादा खराब स्थिति में है वो निम्न और मझोली आय वाले देश हैं जो वर्ल्ड बैंक के आंकड़े के हिसाब से, जबकि कम से कम भारत के लिए ऊंची आबादी वृद्धि दर दो फीसदी और ढाई फीसदी की आबादी बढ़ोतरी के दर के दिन तो पीछे छूट चुके हैं। तो इस दृष्टि से अगर आप देखें पॉपुलेशन बढ़ोतरी की रफ्तार की दृष्टि से तो भारत के लिए पिछला दशक काफ़ी सफल साबित हुआ है। हमने आबादी बढ़ने की रफ्तार को रोकने में बड़ी सफलता हासिल की, इसके कई सारे अलग अलग कारण हैं। अगर आप इन आंकड़ों के और भीतर उतर के देखें तो थोड़ी चिंताएं हमारी आबादी की बढ़ोतरी को लेकर और कम होती हैं। दक्षिण भारत, बंगाल, पंजाब, असम, हिमाचल, महाराष्ट्र, उड़ीसा, करीब करीब तेरह राज्य ऐसे हैं। ये सेंसस का आंकड़ा है जो, जो सरकार देती है और इकोनॉमिक सर्वे में इस आंकड़े को विस्तार से बताया गया था। वहाँ तो आबादी बढ़ने की दर करीब एक फीसदी से नीचे आ गई है और वो यूरोप की दर के बराबर है।
ओके।
यानी इसके बाद फिर आपको अगली जनरेशन लाने के लिए जिस ग्रोथ रेट की जरूरत होती है, हम लगभग उसके आसपास खड़े हैं। यहाँ के जो बड़े राज्य हैं भारत के, जहाँ पर आबादी बढ़ने की रफ्तार राष्ट्रीय औसत से ज़्यादा रही, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, वहाँ भी हमें आबादी बढ़ने की दर में गिरावट आई है। अब जो दस राज्य जो एक फीसदी से ऊपर की आबादी की दर दर दिखा रहे हैं, वहाँ भी दो फीसदी से नीचे वृद्धि दर दिख रही है। तो ये एक महत्वपूर्ण बात है और ये ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जो टोटल फर्टिलिटी रेट रेट है, है जो जन्म की संभावना रेट है, वो उन्नीस सौ इकहत्तर से दो हज़ार सोलह के दौरान आधी रह गई, 5.3 से 2.3 रह गई। तो अब रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट कई राज्यों में 2.1 के आसपास आ गई। ये आबादी का बड़ा डेमोग्राफिक पिक्चर है जो हमें दिखाई देता है। तो इस हिसाब से हम ये राहत की सांस ले सकते हैं कि भारत में आबादी नियंत्रण के जो भी उपाय किए गए या जो शिक्षा का स्तर बढ़ा, उससे कम से कम हम बहुत तेज आबादी की वृद्धि दर वाले देशों की सीमा से बाहर आ गए हैं।
सर, भारत में युवा आबादी जिसका आपने भी जिक्र किया सबसे ज़्यादा है, इसे लेकर क्या चुनौतियां हैं आगे फिर?
अब यहाँ से दूसरा हिस्सा शुरू होता है जहाँ से हम आबादी की सफलता का का दूसरा बड़ा पहलू देखते हैं। आ, एक चीज़ हमारे लिए ध्यान रखना जरूरी है, आ, है शुभम की आ, आ, भारत की युवा आबादी का जो लाभ है वो अब एक दशक तक का बचता है, एक या एक दशक या पंद्रह साल का है। जो इस डेमोग्राफिक डिविडेंड की हम बात करते थे, जिन युवाओं की हम बात करते थे, एक दिलचस्प आंकड़ा आईएमएफ ने आ, अपनी स्टडी में दिया था कि 2011 से 2020 तक का जो दशक था वो भारत में युवा आबादी की लाभ का सबसे अच्छा दशक था, क्योंकि इसकी वजह से भारत की प्रति व्यक्ति आय दो दशमलव छह दो परसेंटेज पॉइंट बढ़ी, सिर्फ युवा आबादी के कारण, जो 20 साल में सबसे ज़्यादा थी। यानी भारत की प्रति व्यक्ति आय को बढ़ाने में सबसे बड़ा योगदान, जबकि हमारी विकास दर 2011 से 2020 के बीच में कोई 10 फीसदी या 12 फीसदी की नहीं थी, औसतन 6 से फीसदी से 7 फीसदी, बल्कि 7 फीसदी से नीचे की दर से ही भारत की आर्थिक विकास दर रही। लेकिन युवा आबादी के कारण भारत की प्रति व्यक्ति आय 2.62 परसेंटेज पॉइंट बढ़ी थी, जो 20 साल में सबसे ज़्यादा थी। अगली चुनौती जहां से शुरू होती है वो यहां से शुरू होती है कि दो हज़ार इक्कीस से 2031 के बीच, यानी 2022 से 2031 के बीच 10 वर्षों में 42 करोड़ लोग काम करने की ऊर्जा के साथ, काम करने की की आयु के साथ बाजार में खड़े होंगे। ये सबसे बड़ा हम्प है, सबसे बड़ी संख्या है युवाओं की जो बाजार में जॉब मांगने आएगी। और जो अलग-अलग आकलन है शुभम, इसके लिए अगले दो दशकों में हर साल कम से कम 1 करोड़ से 50 लाख रोजगारों की ज़रूरत होगी, जो पूरे सिस्टम में कहीं ना कहीं बनने चाहिए, चाहे वो एग्रीकल्चर हो या सर्विसेज हो या इंडस्ट्री हो या बाकी बाकी जगह हो। ये ये डेमोग्राफिक डिविडेंड धीमे धीमे उतार की तरफ 2030 के बाद जाना शुरू हो जाएगा। और ये बात सरकार के की अपनी रिपोर्ट्स भी बता रही हैं और इस आबादी के आंकड़े से हमें दिखाई दे रहा है।
तो सर, एक दशक के बाद क्या ये चुनौतियां और बड़ी होती दिखेंगी?
अब ये उसका तीसरा पहलू आबादी का, जिसे हमें और जहां से हम तीसरी चुनौती की तरफ जाते हैं। जो मौजूदा प्रजनन दर है, जो मौजूदा रेट है भारत में जन्म लेने की, उससे 2041 वो वो कट ऑफ ईयर होगा जहां भारत में युवा आबादी का अनुपात अपने चरम पे पहुंच जाएगा। अभी भी हमने जैसे अभी अपना पर्सनल फाइनेंस सर्वे जब Money9 का किया और हमने उसमें आपको बताया कि भारत के परिवारों का औसत आकार 4.2 लोगों का है, जिसमें 1.5 लोग 2.6 लोगों को फीड करते हैं, यानी 1.5 लोग करीब करीब 2.5 लोगों को लोगों लोग उनके ऊपर डिपेंडेंट है। दक्षिण के राज्यों में ऐसा सरकार मान रही है, सरकार के आंकड़े मान रहे हैं कि एजिंग या बुढ़ापा या ग्रेइंग 2030 से ही शुरू हो जाएगी। अब इसके बाद जो जो हमारी सबसे बड़ी चुनौती यह है कि कई सारे राज्यों में राज्यों में में एजिंग बहुत जल्दी आएगी, भारत में डिपेंडेंसी रेशियोज तेज़ी से बढ़ेंगे। एक एक पूरी बड़ी आबादी जिसके पास कोई वित्तीय सुरक्षा नहीं है, जिसके पास कोई पेंशन नहीं है, जिसके पास कोई फाइनेंशियल सिक्योरिटी नहीं है, वो इस डिविडेंड का हिस्सा क्रॉस करके अगले दस साल में बुजुर्ग आबादी के तौर पर या या ग्रेइंग की तरफ चली जाएगी। इसमें भी हमें भारत में कुछ क्षेत्रीय अंतर दिखाई देंगे। दक्षिण भारत में जल्दी आए, आएगा बुढ़ापा, ग्रेइंग जल्दी आएगी, उत्तर भारत में में थोड़ा धीमे आएगी। तो यहाँ से आबादी की दूसरी सबसे बड़ी चुनौती शुभम शुरू होती है और इस पर इसीलिए इसको गंभीरता से सरकारों को लेना चाहिए। पहली चीज़ तो ये कि जो है उसको रोजगार देना है और जो इससे निकलेंगे उनके उन्हें भविष्य की सुरक्षा देना है, और इसलिए यह सवाल आबादी का सबसे महत्वपूर्ण है इस समय, इस दृष्टि से देखना, इसे समझना जरूरी है।
सुरक्षा देनी।